रामगंज मंडी पुलिस ने ब्लाइंड मर्डर का खुलासा करते हुए मृतक राजू भील की पत्नी को गिरफ्तार किया है। कोटा ग्रामीण एसपी शरद चौधरी ने बताया कि 6 जुलाई को रामगंज मंडी कस्बे के देवली फाटक के पास में मृतक राजू भील के ब्लाइंड मर्डर का थाना रामगंज मंडी पुलिस द्वारा खुलासा करते हुए आरोपी मृतक की पत्नी दुर्गाबाई को गिरफ्तार किया गया। सफरियादी सांवरलाल ने थाना रामगंज मंडी पर प्रकरण दर्ज कराया कि मेरा छोटा भाई राजू परिवार सहित देवली फाटक के पास रामगंज मंडी में रहता है, जो खान गुर्जर के यहाँ हाली का कार्य करता है। 6 जुलाई करीब रात के तीन बजे मेरे भानेज ब्रजेश के पास मेरे भाई राजू की पत्नी दुर्गाबाई ने फ़ोन करके बताया कि इनके बीच मुठभेड़ हुई है, तुम्हारे मामा के सिर में बहुत ज़्यादा चोट लगी है, किसी आदमी ने इनके सिर पर वार किया है जिससे ये घायल हो गए। यह बात मेरे भानेज ब्रजेश ने मुझे बताई। इस पर मेरा भानेज ब्रजेश व मैं मोटरसाइकिल से झालावाड़ अस्पताल गए, जहां हमने मेरे भाई राजू की बॉडी देखी तो उसके सिर पर चोट लगने से काफ़ी खून बहने से मौत हो चुकी थी। ग्रामीण थाना पुलिस ने ब्लाइंड मर्डर में आरोपी पत्नी को गिरफ्तार किया।